वारानसी के रविदास घाट पर गंगा किनारे कलाकारों की थाप ये समारो टेंट सिटी की शुरुआत का है इसका उद्घाटन शुक्रवार को पढ़ान मंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्चुल किया रेडी ठेले रिक्ष्यावालों दुकानदारों होटल गेस्ट प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने इस टेंट सिटी का मक्सद भी बताया और माय ने भी अब गंगा पार के छेत्र में इन नई टेंट सिटी काशी आने वाले स्रधालूओं को परियटकों को एक नया अनुभव देगी इस टेंट सिटी में आदुनिक्ता भी है अध्यात्म भी और आस्था भी है राग से लेकर स्वाद तक बनारस का हर रस हर रंग इस टेंट सिटी में देखने को मिलेगा संत रविदास के उसी घाट पर महिलाओं का यह दीद टेंट सिटी के साथ सबसे लंबे जलमार्ग पर तूरिस्टों को लेकर निकलने वाले गंगा विलास कुरूच के लिए है इसे भी प्रधान मंत्री ने हरी जंडी दिखाई उन्होंने बताया कि किस तरह यह कुरूच परियटन को बढ़ावा देगा मेरी कासी से डिबुरगर के बीच दुनिया की सबसे लंबी नदी जलियात्रा गंगा विलास कुरूच का शुभारम हुआ है इससे पूर्वी भारत के अनेक परियटक स्तल वर्ल्ड टूरिजम मैप में और प्रमुक्ता से आने वाले हैं ये पूर्वी भारत में ट्रेड और टूरिजम से जुड़ी संभावनाओं का विस्तार करने वाले हैं रोजगार के नए आउसर बनाने वाले हैं बनारस में लगी टेंट सिटी बनारस के परियटन को पढ़ावा देगी और गंगा विलास कुरूच 27 नदियों से होते वे 32 किलोमेटर की यात्रा में लगबग 50 पढ़ाओं पर रुकेगा इन तमाम जगों पर परियटन के नए आउसर खोलेगा एक लंबा जो एक जल मार्क का अपना जो सबसे लंबे जल मार्क के पर जो ग्रूज चलना था जिसकी हरीजंडी दिखनी थी वो निकल चुका है एक नया इतिहास एक नई कहानी लिखने के लिए वारानसी के रविदास घाट से पुर्शत्तम के साथ अजेज सिंग एंडी टीव इंडिया